हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और इससे जुड़े अभी जो चर्चा का विषय बना हुआ है तो हम लोग इस पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहला हम लोग देखेंगे कि अभी ये करंट चर्चा में क्यों है। दूसरी बात हम लोग देखेंगे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का नियुक्ति का प्रक्रिया क्या है। और तीसरा जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जो है इसको लेकर क्या बात कहा है। इन तीनों टॉपिक पर हम लोग बात करेंगे। ये आपको प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है और आपको इसको ध्यान रखना चाहिए स्पेशली फॉर बीपीएससी एग्जाम। तो चलिए हम लोग देखते हैं, समझते हैं। हम लोग शुरुआत करते हैं जब जनसत्ता ब्यूरो नई दिल्ली से प्रकाशित जनसत्ता पेपर उसमें दिया हुआ है मुख्य चुनाव आयुक्त आयुक्तों की नियुक्ति में नहीं होंगे अब प्रधान न्यायाधीश। तो उस न्यूज को हम लोग थोड़ा समझते हैं। देश के मुख्य निर्वाचन आयुक्त और निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति को लेकर सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ का जो फैसला था उसको बदलने के लिए केंद्र सरकार ने राज्यसभा में एक विधेयक पेश किया है। विधेयक में उन्होंने कहा है कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त और आयुक्तों के चयन के लिए समिति बनाई जाएगी, जिसमें प्रधान न्यायाधीश के स्थान पर एक कैबिनेट मंत्री को शामिल करने का प्रस्ताव किया गया है। विपक्षी जो है इसको लेकर आरोप लगा रहे हैं कि संविधान पीठ के आदेश को शिथिल किया जा रहा है। विधेयक में कहा गया है कि मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति को लेकर गठित जो चयन समिति होगी उसमें प्रधानमंत्री, लोकसभा में विपक्ष के नेता और प्रधानमंत्री द्वारा नामित एक कैबिनेट मंत्री इसमें शामिल होंगे। इसमें यह भी कहा गया है कि मुख्य चुनाव आयुक्त या चुनाव आयुक्त की नियुक्ति केवल चयन समिति में किसी रिक्ति या चयन समिति के संविधान में किसी कमी की वजह से इसको अमान्य नहीं मानी जाएगी। सुप्रीम कोर्ट जो है इसके पहले मार्च 2023 में कहा था कि मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री और नेता प्रतिपक्ष और उच्चतम न्यायालय के प्रधान न्यायाधीश की एक समिति का सिफारिश करने के बाद में राष्ट्रपति के द्वारा किया जाएगा। मतलब उसमें कौन-कौन होंगे? जो सुप्रीम कोर्ट जो है 2000 मार्च 2023 में जो उन्होंने अपना उसका जो पीठ जो है दिया था, आदेश दिया था, उसमें था कि प्रधानमंत्री, नेता प्रतिपक्ष, लोकसभा के नेता प्रतिपक्ष और उच्चतम न्यायालय के प्रधान न्यायाधीश, इन सब जो है सिफारिश करेंगे, जिसके आधार पे राष्ट्रपति जो है इनको नियुक्त करेंगे। यह मानक तब तक लागू रहेगा जब तक इस मुद्दे पर संसद द्वारा कानून नहीं बनाया जाता। तो अब यहाँ पर भी जो है सुप्रीम कोर्ट ये भी बोल दिया था कि संसद इस पर अपना कानून बनाए। जब तक कानून नहीं बनाता है तब तक सुप्रीम कोर्ट का जो गाइडलाइन था उसके अनुसार यही था कि उसमें होंगे प्रधानमंत्री होंगे, नेता प्रतिपक्ष होंगे और उच्चतम न्यायालय के प्रधान न्यायाधीश होंगे। ये सिफारिश करेंगे, उसके बाद में राष्ट्रपति के द्वारा उनको नियुक्त किया जाएगा। इसके संबंध में थोड़ा सा और हम लोग डिटेल में जानते हैं। तो अभी जो चर्चा में क्यों है इसके बारे में हम लोग बात कर लिए कि जो केंद्र सरकार है राज्यसभा में एक बिल पेश किया है जिसमें कि जो चुनाव आयुक्त और मुख्य चुनाव आयुक्त ये सबका नियुक्ति के लिए अपना एक रेगुलेशन बनाया है, जिसमें प्रधानमंत्री, लोकसभा विपक्ष का नेता और कैबिनेट मंत्री को शामिल किया गया है। सुप्रीम कोर्ट जो है इसके पहले जो दिया था आदेश की, इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं कि मार्च 2023 में आदेश दिया था, जिसमें बोला था कि प्रधानमंत्री, चीफ जस्टिस ऑफ़ इंडिया और विपक्ष के नेता की सलाह पर राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति किया जाएगा। अब है कि अभी के समय का इसका क्या प्रक्रिया, चुनाव आयुक्त चुने जाने की अभी का क्या प्रक्रिया है। तो देखिए, मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्त की नियुक्ति को लेकर इस देश में अभी तक ऐसा कोई स्पष्ट कानून नहीं है जो कि स्पष्ट रूप से बताए कि चुनाव आयुक्त या मुख्य चुनाव आयुक्त का कैसे चयन किया जाए या फिर कैसे उनको नियुक्ति किया जाए। इसकी वजह से क्या होता है कि पूरी नियुक्ति की प्रक्रिया जो है केंद्र सरकार अपने हाथ में ली हुई है। अब तक जो अपनाया जा रहा था प्रक्रिया, उसके मुताबिक सचिव स्तर के मौजूदा सचिव स्तर के पदाधिकारी होते थे या रिटायर हो चुके अधिकारी की एक सूची तैयार किया जाता था, उस उन्हीं में से किसी को चुना जाता था चुनाव आयुक्त और मुख्य चुनाव आयुक्त। कई बार इस सूची में काफी ज्यादा नाम जुड़ जाता था, जिसकी वजह से एक पैनल तैयार किया जाता था। इन सारे नाम पे प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति विचार करते थे। इसके बाद प्रधानमंत्री पैनल में शामिल अधिकारियों से बात करके कोई एक नाम राष्ट्रपति के पास में भेजते थे। इन नाम के साथ प्रधानमंत्री के नोट भी भेजते थे कि इसमें से इस शख्स के चुनाव आयुक्त चुने जाने की वजह ये बताई जा रही है। मतलब अगर प्रधानमंत्री राष्ट्रपति के पास में अगर भेजते हैं किसी का नाम, तो उसके साथ साथ एक नोट भी भेजते थे जिसमें कि बता देता है कि आखिर इसको हम क्यों चुना जाता, क्यों अनुशंसा किया जाता। तो इस वजह से फिर राष्ट्रपति उसको मुहर लगाते थे और फाइनली चुनाव आयुक्त या मुख्य चुनाव आयुक्त का नियुक्ति हो जाता था। इनका जो कार्यकाल होता था छह साल या फिर पैंसठ साल, जो भी पहले हो जाए, अगर छह साल उनका टेन्योर पूरा हो जाता है तो वो हट जाएँगे, या फिर पैंसठ साल की उम्र हो जाती है तब भी वो हट जाएँगे। तो इनका कार्यकाल छह साल या पैंसठ साल की उम्र जो भी पहले हो उसके अनुसार पालन होगा। इस प्रक्रिया से चुनाव आयुक्त चुने जाते हैं और इनमें से जो सबसे सीनियर होता है उसे ही मुख्य चुनाव आयुक्त को नियुक्त किया जाता है, जो सबसे सीनियर हुए। अब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट जो है बताया था, सुप्रीम कोर्ट ने मार्च 2023 में अपना एक निर्णय दिया था, एक फैसला दिया था, जिसमें कि मुख्य रूप से जो टिप्पणी किया था वो तीन बिंदु था। मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति पर सुप्रीम कोर्ट ने 2 मार्च को ऐतिहासिक फैसला सुनाया था, जिसमें कोर्ट ने आदेश दिया था कि प्रधानमंत्री, लोकसभा में प्रतिपक्ष नेता और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का पैनल जो है इनकी नियुक्ति करेगा। पाँच सदस्यीय बेंच था जिसमें इन कमेटी के ये कमेटी जो है नामों की सिफारिश राष्ट्रपति को करेगा, इसके बाद में राष्ट्रपति इस पर मुहर लगाएँगे। दूसरा पॉइंट में था, सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था कि यह प्रोसेस तब तक लागू रहेगा जब तक संसद चुनाव आयुक्त के नियुक्ति की प्रक्रिया को लेकर कोई स्पष्ट कानून नहीं बना लेता। चयन प्रक्रिया सीबीआई डायरेक्टर की तर्ज पर ही होनी चाहिए। इसी के आधार पर चूँकि सुप्रीम कोर्ट उस समय भी निर्देश दिया था कि अभी जो सुप्रीम कोर्ट जो दिया है कि उसके जो पैनल होंगे, प्रधानमंत्री, लोकसभा प्रतिपक्ष के नेता और चीफ जस्टिस ऑफ़ इंडिया सिफारिश करेंगे। लेकिन उसमें साथ साथ ये भी क्लॉज में डाला गया था कि सुप्रीम कोर्ट ये भी बोला था कि संसद जब तक इस चुनाव आयुक्त की नियुक्ति की प्रक्रिया को लेकर कोई स्पष्ट कानून नहीं बना लेता, तब तक वो चलेगा। इसकी वजह से संसद का ज़िम्मेदारी था कि वो इसको लेकर स्पष्ट कानून बनाए, नियम बनाए, नियुक्ति का प्रक्रिया बनाए। तीसरा है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि लोकतंत्र को बनाए रखने के लिए चुनाव प्रक्रिया की निष्पक्षता बनाए रखी जानी चाहिए, नहीं तो इसका परिणाम बहुत बुरा होगा अच्छा नहीं होगा। वोट की ताकत सुप्रीम होनी चाहिए और इसकी लिए बहुत ज़रूरी है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ़ इंडिया हमारा काफ़ी मज़बूत हो। इससे यह भी ज़रूरी है कि यह अपनी ड्यूटी संविधान के प्रावधानों के मुताबिक और निष्पक्ष रूप से कानून के दायरे में रहकर निभाए। तो ये था आज हम लोग डिस्कस किए इलेक्शन कमीशन ऑफ़ इंडिया और उससे related supreme court of India का गाइडलाइन और साथ साथ जो भी सरकार के द्वारा जो राज्यसभा में विधेयक पेश किया गया, उन सब का हम लोग चर्चा किए। तो थैंक यू.